हेलो गाइज वेलकुम टो मैं चैनल एंड दोस्तों इस वीडियो में आपको बताना वाल हुआ आप जो कैसे जमा होता है अपने आपके सिस्टम में यह लैपटॉप में जो भी जंक फाइल्स बनती है तो उनके विजय से आपका सिस्टम स्लो चलता है तो उनको आपको कैसे प करते हैं दोस्तों इस वीडियो को अन तक देखते रहे है आपका परफॉमेंस होए पीसी या लैप्टोप का फास चलेगा और बेटर हो जाएगा आप हमारे चैनल को सब्सक्राब कर सकते हैं इसी तरी के यूश्फुल वीडियो देखने के लिए तो आईए देखते हम सबस यहां पर जाना है start menu में इस पर क्लिक करना है इस तरीके से उसके बाद इस सेटिंग पर चले जाना है यहां पर अब जैसी आप यहां पर setting खोलेगे इस तरीके से आप्शन साईएंगे अपका लेट साइड में सिस्टम का ओप्शन है दोस्तों यहां पर display sound notification इस पर क्लिक कर करना दूस्तों इस तरीक अप्शन साथ को और इस तरीके स्ट आएंगे उसके बाए उसके वाइच्ट पर जाना है हांपर और यह आप देख सकते हैं इस तरीके से फाइल स्वाहिल बनती है यह पूरी इंफुर्मेशन आपके हाड डिसक्ट है तो यह मेरी सी डाइब दुस्त आपको हमने यहां पर डिलीट करना जो भी आन्वांटेट फाइल से दोस्तों तो यहां से यह जो स्टोरेज को ऑप्शन इससे हैं यहां पर स्टोरेज सेंस के न आउटोमेटली फ्री अप स्पेस बाइटिंग अरेट अगेटिंग रिड़ फाइल्स यू दून नीड लाइक टेंपरेली फाइल्स अंगेटल यहां से डिलीट कर देगा तो इसको अन कर देना है इस तरीके से आएंगे आपके बाद दोस्तों यह फिरस्ट वाल राव और अंप्शन है हैँ आपर रन स्टोरेज सेंस इसको आपको अब्री वी कर देना यहां कर जो होता है यहां पर डिलीट फाइल से इन माई रिसाइकल बिन इफ दे हैव बीन धेर और ओवर तो यहां से आपको तीस दिन का सलेक्ट कर लेना है तीन दिस दिन के बाद यह सारे डिलीट कर देगा स्को और यह ऑप्शन आपको नेवर रहने देना क्योंकि यह से थोड़ा सा टाइम लगाए आपके सिस्टम में यह देख सकता है अभी टिक बन के आ जागा आपके पास आप देख सकते हैं यह तरीके से यहां डन का मैसेज आ गया वी आर एबल टो फ्री अपस्पेट 5.73 डिस क्लिन अप स्पीस तरीके शॉप्शन चाह जागा और अब आपको एक्जिट कर लेना है यहां से और यहां से एक्जिट करने के बाद दोस्तों हमने एगले स्टेप के तरफ जाना है यहां से सर्च बार में आपको जाना है और इंटरनेट यहां पर टाइप करना इंटरनेट ऑप्शन्स यह आप देख सकते हैं यह आपके पास आ जा से यह वाले जितनी में आपर टेंपरेली फाइल्स बनती आपके इंटरनेट पर इनको सब को डिलीट कर देगा और इससे भी आपका सिस्टम है काफी फास्ट चलेगा यह आप देख सकते हैं और अपलाए ओके कर देना है इस तरीके से और रेफ्रेश कर लेना एक बार और ने यहाँ पर प्रिफेश लिखना इस तरीके से पी आर इफ इटी सी एज ओके कर लेने हैं और यह आप देख सकता है यहाँ पर इस तरीके से फाइल्स बनेंगे आपके पास तो परमिशन के लिए पर आपके पास ओप्शन साया गा उसको ओके कर देना आपको और इनको गंट् से कहीं भी नहीं रहती है सिस्टम में इवन रिसाइकल विन से भी डिलीट हो जाती है है और यह आप देख सकते हैं आप इस तरीके से ऊपर सारी फैल और यहां पर प्रिफेस फाइल सकते हैं कर तों यहां पर इस तरीका से भी जा सकते हैं मने में आप Run Command में यहां पर और उस बार सो हमने टेम्प लिखना दी इंपी ओके अलेखना को और इस तरीके से आपके बहुत सारी लिस्ट आज़े आ heeft क한 park फाइल्स की गुल्टो यह करना आपको और शेडिक लीट के साथ फृर मिन इंते टेली टेल देने और इस तरीकी आफोटेफ लेना कुछ फाइल रे जाएंगी उनको रहने रहेना है उसके बाद आफू कुछ फिरह से इंडो करना है और इस बार यहाँ पर क्या करना आ दोस्तों आपको जो टेंप लिखा आपको उसके आगे से आपको पर्सनेज लगा देना है और पीछे से यहां पर पर्सनेज लगा देना है इस तरीके से और ऐके कर लेना हैarpके आपके पागा फाइल से आ penguin काफी रिली के साथ यहां पर आपको शिप्ट प्लस डिलीट का बटन दबा देना है और यह सारे यहां आप से डिलीट हो जाएगे तो यह प्रोसेस जो है दोस्तों आपको एबरी वीक करना है आपकी जो पर्फोर्मेंस एपीसी की आटोमेटिंग यहां पर इंक्रीज हो जाएगी और आएगा यहां से इंदर जितने भी कैशे बनता है दोस्तों उसको डिलीट करना उसके लिए दोस्तों आपको यहां पर लिखना आएटी पॉन पेक उसके बाद स्पेस देना फिर स्लैश फ्लश उसक पार दी एंस तरीके सा आपको लिखने एंटर कर देने और इस तरीके सा आपके बाँ मैसेज आ जा गया यह देख सकता है अब स्क्रस्विली फ्लस दे इनस रिजॉल्वल कैशी तो यह सारे डिलीट हो गया है यहां पर एक हैशी और आपको यहां से एक्जिट कर लेना है इस तरीके से और cmd कर जो इस टेप बताया दोस्तों मैंने आपको उसको कम अब जो आपको यहां पर गूगल प्रावजर खुल लेना है जैसे आप इसको ओपन करेंगे इस तरीके से आए यहां पर जो लेप राइट साइड में दूस्तों आप ट्री डॉट्स इस पर क्लिक करना आपको और उसके बाद हिस्ट्री पर चले जाना इस तरीके से और यह आपको क्लिर करने है तो यहां पर ओप्ष्ण है ब्राउजिंग डेटाओ का इसको इसको क्लिक कर लेने और इस तरीकर से options आयागा. इहां पर basic सलेक्ट हुआ रहे गा. आपके system ना, आपको advance में जाना है है और इसको all time select कर लेना है. यहां प देख सकते हैं आपके पर history आ ज जाए गाप प्रवाइस तरीके से और आप देख सकते हैं पूरा यहां से मैंने क्लीन कर दिया जितना भी डीटा है और यहां से एक्जिट कर लेना और लास्ट में दोस्तों आपको एक और स्टेप बताता हूं जिस से वापको डिस्क लीन अप करना आपको आपको लिखना है clean up यह आप देख सकते हैं option आ जाएगा आपके पास और आपके पास यहाँ पर जितनी भी drives होंगे यहाँ पर उसको select करना आपको इसी तरीके से और okay कर लेना है और इस तरीके options आ जाएंगे है इसको support कर देना आपको इस तरीके से इससे क्या होगा जो आपके drive होगी वो clean हो जाएगी और इससे भी आपका computer जब फास चलेगा so thanks for watching our channel hit like subscribe and share thank you